Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग रूट वाले संख्याओं के जोड़ का इन सभी छह प्रकार के सवालों को चुटकियों में सॉल्व करने का सबसे बेहतरीन तरीका देखेंगे। और हाँ दोस्तों, इस लास्ट तीन प्रकार के क्वेश्चन में अधिकतर स्टूडेंट गलतियाँ करते हैं, तो आप पूरा वीडियो ध्यान से अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर पहले टाइप का क्वेश्चन है कि root two plus root two बराबर क्या होगा, ठीक है। तो दोस्तों, रूट के जोड़ का कोई भी सवाल रहेगा तो उसको सॉल्व करने का सबसे पहले आप नियम समझिए कि इसको कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए, रूट के जोड़ का कोई भी सवाल सॉल्व करना रहेगा तो आपको सबसे पहले देखना है कि रूट के अंदर जो संख्या है वह बराबर है कि नहीं। अगर रूट के अंदर जो संख्या रहेगा अगर बराबर रहेगा तो आपस में आसानी से जुट जाएगा, यानी ऐड हो पाएगा, ठीक है। अगर बराबर नहीं रहेगा तो आपस में कभी भी ऐड नहीं हो पाएगा। जैसे देखिए, यहाँ पर पहले टाइप के क्वेश्चन में रूट के अंदर यहाँ पर दो है और यहाँ पर रूट के अंदर दो है, यानी दोनों संख्या आपस में बराबर है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, तो सबसे पहले रूट के बाहर वाले संख्या को ऐड करेंगे। तो देखिए, रूट के बाहर यहाँ पर क्या है, तो कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पर एक छुपा हुआ है, ठीक है। उसी तरह से रूट के बाहर यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर एक छुपा हुआ है। तो सबसे पहले इस रूट के बाहर वाले संख्या को जोड़ेंगे, तो एक और एक को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर दो आ जाएगा। और उसके बाद देखिए, रूट टू इसमें भी है और रूट टू इसमें भी है, कॉमन है, तो रूट टू को यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। यानी रूट टू और रूट टू को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, तो टू रूट टू आ जाएगा, ठीक है। यही इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है कि root three plus root three plus root three बराबर क्या होगा। तो देखिए, यहाँ पर भी देखिए रूट के अंदर जो संख्या है यहाँ पर तीन है, यहाँ भी तीन है और यहाँ भी तीन है, यानी सभी संख्या आपस में बराबर है रूट के अंदर वाला, तो क्या आपस में आसानी से ऐड हो जाएगा। तो सबसे पहले रूट के बाहर के संख्या को जोड़ेंगे, तो रूट के बाहर यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर एक है, और यहाँ पर भी कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर एक है, और यहाँ पर भी कुछ भी नहीं है रूट के बाहर तो एक है, ठीक ठीक है। तो अब देखिए, सबसे पहले रूट के बाहर वाले संख्या को जोड़ेंगे, तो यहाँ पर देखिए एक और एक को जोड़ेंगे तो दो, और दो और एक को जोड़ेंगे तो यहाँ पर तीन आ जाएगा, और यहाँ पर सभी में रूट थ्री कॉमन है तो रूट थ्री यहाँ पर लिख देंगे, और यही आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा थ्री रूट थ्री। अब देखिए यहाँ पर तीसरे क्वेश्चन में यहाँ पर देख सकते हैं कैसे है। तो सबसे पहले देखेंगे कि रूट के अंदर जो संख्या है बराबर है कि नहीं। यहाँ पर रूट के अंदर पाँच है, यहाँ भी रूट के अंदर पाँच है, यहाँ भी और यहाँ भी रूट के अंदर पाँच है, तो आपस में आसानी से ऐड हो पाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले रूट के बाहर के संख्या को जोड़ेंगे, तो यहाँ पर रूट के बाहर कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर एक छुपा हुआ है, और यहाँ पर देख सकते हैं रूट के बाहर यहाँ पर तीन है, यहाँ पर चार है और यहाँ पर दो है। तो सबसे पहले रूट के बाहर के संख्या को जोड़ लेंगे, तो देखिए जोड़ लेते हैं, तो एक और तीन को जोड़ेंगे तो चार, और चार और चार को जोड़ेंगे तो आठ, आठ और दो को जोड़ेंगे तो यहाँ पर दस आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए रूट के रूट के अंदर क्या है, तो यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच है, सभी में कॉमन है, यहाँ पर रूट के अंदर पाँच लिख देंगे, ठीक है। यानी यहाँ पर इसको जोड़ेंगे तो दस रूट पाँच आ जाएगा आपका सही आंसर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर चौथे, पाँचवें और छठे टाइप के क्वेश्चन में अधिकतर स्टूडेंट गलतियाँ करते हैं। तो देखिए यहाँ पर देखिए सबसे पहले जोड़ने के लिए देखेंगे कि रूट के अंदर जो संख्या है बराबर है कि नहीं, तो यहाँ पर रूट के अंदर तीन है और यहाँ पर रूट के अंदर दो है, यानी देखिए यह आपस में बराबर नहीं है। तो जब भी इस तरह से अगर रूट के अंदर जो संख्या रहेगा आपस में बराबर नहीं रहेगा और उसको ऐड करना होगा यानी जोड़ना रहेगा तो आपस में कभी भी ऐड हो नहीं हो पाएगा। यानी यह जिस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ है उसी तरह से आप इसको लिख देंगे, root three plus root three root two root two, और यही आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये आपस में कभी भी ऐड नहीं हो पाएगा। और देखिए यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है कि छः रूट सात है प्लस चार रूट तीन है। तो सबसे पहले तो देखिए रूट के अंदर जो संख्या यहाँ पर सात है और यहाँ पर रूट के अंदर तीन है, तो ये आपस में बराबर नहीं है, सात तीन बराबर नहीं है, तो आपस में कभी भी ऐड हो पाएगा नहीं होगा, क्योंकि रूट के अंदर जो संख्या आपस में बराबर नहीं है, तो इस तरह से कभी भी ऐड नहीं होगा। तो जैसा है वैसे लिख देंगे रूट छः रूट सात और प्लस चार रूट तीन, यही इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर छठे टाइप के क्वेश्चन में यहाँ पर कुछ संख्या आपस में जुट जाएगा यानी ऐड हो जाएगा और कुछ संख्या आपस में ऐड नहीं होगा। तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर रूट के अंदर तीन है और यहाँ पर रूट के अंदर तीन है, यानी यह आपस में बराबर है, तो यह देखिए यह आपस में आसानी से ऐड हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए रूट के अंदर दो है और यहाँ पर अंदर रूट के अंदर दो है, यानी यह भी आपस में बराबर है, तो ये दो संख्या आपस में ऐड होगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले इसको जोड़ लेते हैं, यानी यह दोनों आपस में ऐड होगा और यह दोनों आपस में ऐड होगा। तो देखिए रूट के बाहर यहाँ पर एक छुपा हुआ है और यहाँ पर छः है, तो सबसे पहले इस छः को और एक को जोड़ेंगे तो छः और एक को जोड़ेंगे तो यहाँ पर सात आ जाएगा और दोनों में रूट थ्री कॉमन है तो रूट थ्री यहाँ पर लिख देंगे और प्लस का यहाँ पर प्लस लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर रूट के अंदर दो है और यहाँ पर रूट के अंदर दो है, यह संख्या दोनों आपस में ऐड होगा, तो रूट के बाहर यहाँ पर चार है और यहाँ पर रूट के बाहर तीन है, तो चार और तीन को जोड़ेंगे तो यहाँ पर सात आ जाएगा और दोनों में रूट दो कॉमन है तो रूट दो यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए यह आपके आपका आ गया इस तरह से, देखिए चौथे और पांचवें टाइप का क्वेश्चन आ गया, यहाँ पर सात रूट तीन और प्लस सात रूट दो, यानी रूट के अंदर जो संख्या यहाँ पर तीन है और यहाँ पर दो है बराबर नहीं है, तो ये आपस में कभी ऐड हो पाएगा नहीं होगा, तो इसी तरह से इसको छोड़ देंगे और यही आपका इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको बहुत ही आसान तरीका से इस छः टाइप के क्वेश्चन को बता दिए हैं रूट के जोड़ का, तो आप बहुत ही अच्छी तरह से सीख गए होंगे। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।